हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एक इम्पोर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे जो कि जीएसटी टेक के द्वारा ट्वीट किया गया है और रूल्स के अंदर भी मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे कन्फ्यूजन आ रहा था कि जो हमने इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी जनवरी और फरवरी की भर दी है, उसके बाद जो हमें आर वन भरनी है क्वार्टरली, तो उसके अंदर जो हमने ऑलरेडी अपलोडेड इनवाइसेस हैं वो भी G S T R one के अंदर डालने हैं या नहीं डालने हैं। तो यहाँ पे जीएसटी टेक की तरफ से क्लैरिफिकेशन आई है। ये जो किसी सीए नितिन नायक ने यहाँ पे क्वेरी रेज की थी जीएसटी टेक के द्वारा यहाँ पे ये रिप्लाई किया गया है। ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है जीएसटी का। तो यहाँ पे बताया गया कि invoices which are reported in invoice furnishing facility for the Jan और Feb 2020-21 will not will not be reflected in quarterly GSTR 1 from Jan to March 2020-21। यहाँ पे लिखा गया please refer rule 59(3 of the CGST rule. तो यहाँ पे जीएसटी एंड टेक का कहना है कि जितने मान लीजिए आपने 10 इनवाइस जो हैं जैन की इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी में अपलोड कर दिए हैं और 11 यहाँ पे आपने मान लीजिए फैब की इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी में अपलोड कर दिए गए हैं। और यहाँ पे जो है फरवरी, फरवरी का जो है, फरवरी के अंदर मान लीजिए आपके 15 इनवाइस थे, तो आपको सिर्फ और सिर्फ फरवरी के यहाँ पे 4 जो Quaterly आर वन जाएगी उसमें फरवरी के 4 करने हैं और मार्च के सारे करने हैं। तो इस तरीके से जो ऑलरेडी आपने इनवाइस अपलोड कर दी है इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी में, वो आपको क्वार्टरली जो Quaterly आर वन जो जाएगी उसके अंदर आपको अपलोड नहीं करने। जो सिर्फ और सिर्फ आपके जो इनवाइसेस अब आज तक अपलोड नहीं हुए हैं वही इनवाइसेस आपके यहाँ पे Quaterly GSTR-1 में अपलोड होंगे। तो इस रूल को यहाँ पे देख लेते हैं। रूल 59(3 के अंदर बताया गया है the details of outward supplies furnished using invoice furnishing facility, जो आपने जनवरी और फेब में जो आपने Quaterly invoice furnishing facility का यूज़ करके अपलोड किए गए हैं for the first and second months of quarter, यानी कि जैन और फेब के लिए। क्वार्टर के जो दो फर्स्ट टू मंथ थे वो थे जैन और फेब। जैन और फेब के लिए जो details of outward supply furnished using invoice furnishing facility, यानी कि जो आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल आपने जनवरी और फरवरी में फर्निश कर दी है, shall not be furnished in GSTR-1 of the said quarter, यानी कि आपको सिर्फ और सिर्फ जो रिमेनिंग इनवाइसेज हैं, जो रिमेनिंग इनवाइसेज हैं उन्हीं को आपको GSTR-1 में अपलोड करना है। और यहाँ पे जो, जो यहाँ पे जो जीएसटीएन की क्लैरिफिकेशन ये दी गई थी कि अगर आप आर वन फाइल करना चाह रहे हैं तो आपकी जो पिछली जो invoice फर्निशिंग फैसिलिटी है जनवरी और फेब की, वो अगर सेव्ड या फिर सबमिटेड स्टेज में है तो आप उसको पहले कंप्लीट कर लीजिए, यानी कि कम्प्लीटली फाइल्ड कर लीजिए ओटीपी या फिर डीएससी के द्वारा, तभी आप जो है Quaterly आर वन फ़ाइल कर पाएंगे। तो यहाँ पे कभी भी जीएसटीएन की ये मतलब इंटेंशन नहीं थी कि वो ऑटो पॉपुलेशन के बारे में कुछ बताए, तो ऑटो पॉपुलेशन यहाँ पे होगी नहीं। ये जीएसटीएन की टेक के द्वारा जो ट्विटर हैंडल उस पर भी क्लैरिफाई कर दिया गया है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. आप अपनी आर वन भर सकते हैं क्वार्टरली, वो पे कोई भी कोई भी ऑटो पॉपुलेशन नहीं होगी। So thanks for watching.